हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद कैसर और आप देख रहे हैं Study Channel. बात करेंगे एडेड जूनियर हाई स्कूल भर्ती की। आप लोगों को कुछ सवाल आ रहे हैं इस भर्ती संबंधित और एक एक करके मैं आपके सभी सवालों का जवाब दे देता हूं। सबसे पहली चीज़, पीएनपी ने यह कंफर्म कर दिया है कि अब आपका रिजल्ट 15 नवंबर यानी कल दोपहर बाद जारी कर दिया जाएगा। तो टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। कल दोपहर बाद U P D L Ed dot G O V dot in की वेबसाइट पर जाकर आप अपना रिजल्ट देख पाएंगे। रिवाइज्ड आंसर की पहले ही आ चुकी है और उसी आंसर की के आधार पर अब रिजल्ट आ जाएगा। रिजल्ट में ये क्लियर होगा कि आप क्वालिफाई हैं या क्वालिफाई नहीं हैं। पासिंग नंबर आपको पता ही है 90 और संतानवे, रिजर्व कैंडिडेट के लिए 90 और जनरल के लिए संतानवे। हेलो बच्चों, क्या आपको अंग्रेजी बोलने में हिचकिचाहट होती है? क्या आप अंग्रेजी इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं? अगर आपको अंग्रेजी पर पूरी पकड़ चाहिए तो गुड न्यूज़ आ चुकी है। डाउटनट लेकर आ गया है इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स, वो भी हिंदी मीडियम के छात्रों के लिए। इंडिया के टॉप टीचर्स आपको यहाँ पर पढ़ाएंगे। अब हर बच्चा बोलेगा फर्राटेदार इंग्लिश। और इस कोर्स के अंत में आपको सर्टिफिकेट भी मिलेगा। इंडिया के टॉप टीचर्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। टोटल क्वालिटी कंटेंट मिलेगा, वो भी बहुत ही कम प्राइस में। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। कुछ स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि रिजल्ट के साथ ही क्या चयन सूची और कट ऑफ भी जारी हो जाएगा, जैसे कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की भर्ती tgt pgt में अभी हाल ही में हुआ है। तो ऐसा पीएनपी नहीं करता है। पीएनपी अभी सिर्फ रिजल्ट निकालेगा और रिजल्ट निकालने के बाद फिर से विज्ञापन जारी होगा भर्ती का। ऐसा ही पीएनपी करता है। उनहत्तर हज़ार में भी ऐसा हुआ था। तो विज्ञापन निकलने के बाद जो भी छात्र पास होंगे उन्हें दोबारा से आवेदन करना होगा। इस बार विषयवार भी जानकारी आपसे मांगी जाएगी और पदों की संख्या भी बताया जाएगा कि आप किस विषय से आवेदन कर रहे हैं। उसके बाद जारी होगी चयन सूची 1504 अभ्यर्थियों की सहायक अध्यापक के लिए और 390 प्रधानाध्यापक के लिए। तो सहायक अध्यापक की बात करें तो 1504 अभ्यर्थियों की चयन सूची जारी होगी। आरक्षण के नियमों का पालन करते हुए टॉप से 1504 अभ्यर्थियों को ले लिया जाएगा और जो मेरिट बनेगी एडेड जूनियर की वो कैसे बनेगी आप जान लीजिए। 40% इसमें एकेडमिक मेरिट होगा, जिसमें 10% हाई स्कूल, 10% इंटरमीडिएट, 10% ग्रेजुएशन और 10% आपका बीएड या बीटीसी और 60% जो आपने लिखित परीक्षा दी है दोनों को जोड़कर मेरिट बनाई जाएगी और 1504 अभ्यर्थी इस लिस्ट में होंगे। इसी के साथ साथ दोस्तों, कोई भी भर्ती हो सभी छात्र ज्वाइन नहीं करते हैं। कुछ छात्रों का कहीं ना कहीं चयन हो जाता है, किसी भी कारण से कुछ सीटें खाली जरूर रहती हैं। तो जब 1504 अभ्यर्थियों की सूची जारी होगी उसमें हो सकता है 10, 20 या 50 लोग, क्योंकि ज़्यादा सीटें नहीं हैं, कम ही सीटें हैं, इसी के सापेक्ष सीटें खाली होंगी। तो जितनी भी सीटें खाली रह जाएंगी उस पर अगली भी चयन सूची जारी की जाएगी कुछ समय के बाद, जब ये क्लियर हो जाएगा कि कितने लोग ज्वाइन कर रहे हैं। तो एक पहली मेरिट लिस्ट जारी होगी पंद्रह सौ चार अभ्यर्थियों की। उसके बाद जितनी सीटें खाली रह जाएंगी एक सेकेंड मेरिट लिस्ट जारी होगी और उसके आधार पर फिर से काउंसलिंग होगा और इस तरह से भर्ती प्रक्रियाएं होती हैं। कुछ छात्र पूछ रहे थे पदों की संख्या क्या इसमें बढ़ सकती है, क्योंकि दोस्तों बहुत बार खबरें आई थी और भर्ती से पहले जब अधियाचन मांगे गए थे तो लगातार न्यूज़पेपर के माध्यम से ये खबर आ रही थी कि लगभग 4000 से 4500, कहीं कहीं 5000 और 5400 की भी खबरें आ रही थी कि इतने पद एडेड जूनियर में रिक्त हैं। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं एक article, aided junior high school में रिक्त पदों का तलब किया गया है ब्यौरा। उत्तर प्रदेश में तीन हज़ार उनचास एडेड जूनियर हाई स्कूल हैं और 4000 से अधिक पदों का ब्यौरा प्राप्त हो गया है। लेकिन अब नए सिरे से जनशक्ति निर्धारण कर पदों का आकलन किया जाएगा और जब दोबारा से आकलन हुआ तो पदों की संख्या को छुपा लिया गया या फिर जांच में ये कम हो गए। क्योंकि मैनेजर जो होते हैं वो पदों की संख्या को बार-बार छुपा लेते हैं। इतना बड़ा उत्तर प्रदेश है, तीन हज़ार उनचास यहाँ पर एडेड जूनियर हाई स्कूल के विद्यालय हैं, सिर्फ 1504 सहायक अध्यापक कैसे रिक्त हो सकते हैं। इसी के साथ साथ देख सकते हैं एडेड जूनियर में 4000 शिक्षकों की भर्ती जल्द। तो छात्र मांग कर रहे हैं कि 4000 से 4500 पदों पर भर्ती की प्रक्रिया को कराया जाए ताकि अधिक से अधिक बेरोजगारों की नौकरी यहां पर लग सके। अभी हाल ही में एक बार फिर से अधियाचन भी मांगा गया था। अगर किस्मत अच्छी रही तो कुछ पदों की संख्या बढ़ भी सकती है, लेकिन इसके चांसेस काफ़ी कम ही हैं और इसको लेकर कोई बड़ी मांग भी नहीं हुई कि पदों की संख्या को बढ़ाया जाए। मुझे लगता है कि जब मेरिट लिस्ट जारी होगी और बहुत सारे छात्रों का जब चयन इसमें नहीं हो पाएगा तब ये मांग उठेगा और देखना होगा कि आगे चलकर इसमें क्या होता है। फिलहाल तो अठारह सौ चौरानवे पदों पर ही भर्ती होगी, लेकिन पद तो बहुत ज़्यादा रिक्त थे। बाद में इसमें कटौती हुई और अठारह सौ चौरानवे का ही नोटिफिकेशन जारी किया गया। यही थी दोस्तों आज की कुछ महत्वपूर्ण अपडेट, आप लोगों के सवालों के जवाब। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.